नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का studyiq पर। studyiq के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ चुका हूं। दोस्तों, आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप मुझसे पूछ सकते हैं। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो टॉपिक कहता है Nationwide River Ranching Programme, राष्ट्रव्यापी नदी मछली पालन कार्यक्रम। तो नदियों के अंदर मछलियों को पालने का कार्यक्रम जो है उसको नेशन, पूरे राष्ट्र में, राष्ट्रव्यापी रूप में जो है वो लॉन्च किया गया है। क्या है ये river ranching programme, क्या इसका महत्व है, क्या इसका लाभ जो है वो आम जनता को मिलने वाला है, तो विस्तार से इन सारी की सारी चीजों को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। दोस्तों, यूपीएससी सीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, UPSC Civil Services Examination के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं, तो बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज आपके लिए Pre + Mains की कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। दोस्तों, studyiq पे बहुत ही शानदार कोर्सेज अवेलेबल हैं। ये कोर्सेज आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं आपके exam प्रिपरेशन में। तो Pre + Mains की पूरी की पूरी तैयारी आपको कराई जाएगी। studiiq.com या फिर studyiq के हमारे ऐप को डाउनलोड करके आप इन कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। आर्टिकल पर आते हैं तो Nationwide River Ranching Programme was recently launched in Uttar Pradesh. राष्ट्रव्यापी नदी पशुपालन कार्यक्रम जो है उसको Uttar Pradesh में शुरू किया गया है। नेशन वाइड है, लेकिन initially to start with Uttar Pradesh से इसको शुरू किया गया है। बाकी अन्य इलाकों में भी इसको जो है वो इंप्लीमेंट किया जा रहा है। Along with Uttar Pradesh, other four states, namely Odisha, Uttarakhand, Tripura and Chhattisgarh also participated in the launch of nationwide river ranching program. तो Uttar Pradesh में इसकी शुरुआत हुई है। Uttar Pradesh के अलावा चार अन्य राज्य उड़ीसा, उत्तराखंड, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, इन चारों राज्यों में इस प्रोग्राम को जो है वो साथ में शुरू किया गया है। ये प्रोग्राम जो है वो दरअसल फिशरीज को ले, लेकर के है, मछली, मछली पालन से, अ, मछली पालन से संबंध रखता है ये, अ, जहां पर मछलियों के पालन से किसान और वो लोग जो स्पेशली इस, अ, प्रोग्राम के साथ में जुड़ेंगे, जो लोग ऑलरेडी फिश रेयरिंग में मछली पालन के साथ में जुड़े हुए हैं, उनको लाभ जो है वो मिलेगा। किस तरीके से लाभ मिलेगा वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो ये आप देख रहे हैं अभी इस क्या ये, अ, कर रहे हैं आप देखिए इस तरीके से पानी के अंदर कुछ, अ, फेंका जो है वो जा रहा है, तो इन बर्तनों के माध्यम से कुछ पानी के अंदर जो है वो डाला जा रहा है। अभी मैं आपको समझाऊंगा river ranching क्या होता है, फिर हम इस तस्वीर पे जो है वो वापस आएंगे। With the objective of promoting fish farming and increase the income of fishermen, the central government has started this National River Ranching Program. केंद्र सरकार का ये इनिशिएटिव है, राष्ट्रीय नदी पशुपालन कार्यक्रम जो है, इससे मछुआरों की आय बढ़ेगी। सिर्फ मछुआरे ही नहीं है, बहुत सारे किसान जो फिश फार्मिंग करते हैं उनको जो है अपने, अ, खेतों के साथ साथ में अगर वो मछली पालन का कार्य करते हैं तो उनको यहाँ पर इस योजना का लाभ जो है वो मिलेगा। तो इसी उद्देश्य के साथ केंद्र सरकार ने इस योजना की शुरुआत करी है। River ranching दरअसल होता क्या है, what is river ranching? तो river ranching जो है ये फॉर्म ऑफ एक्वाकल्चर है।
जिसमें a population of fish fish species such as salmon is held in the captivity for the first stage of their life. किसी भी पर्टिकुलर स्पीशीज मछली की वैरायटी को जो है वो शुरू उसके जीवन के पहले चरण में कैद करके कैप्टिविटी में रखा जाता है। क्यों रखा जाता है कैप्टिविटी में? After then later they are released. पहले उनको कैद करके फर्स्ट स्टेज में रखा जाता है लाइफ की, जैसे ही उनका जीवन शुरू होता है उनको कैद कर दिया जाता है, बाद में दे आर रिलीज्ड, बाद में उनको छोड़ दिया जाता है and later harvested as adults when they return from the sea to their fresh water birth place to spawn. मछलियां क्या होते हैं, जिस जगह पे किसी नदी में किसी, अ, फ्रेश वाटर सोर्स में उनका जन्म हुआ, जैसे ही उनका जन्म हुआ उनको पकड़ लिया गया, उनको कैद करके कैप्टिविटी में जो है इनिशियल स्टेज ऑफ लाइफ के लिए रखा गया। जब वो थोड़ी सी बड़ी हो गई उनको वापस नदी में डाल दिया गया, नदी से वो है जो समुद्र में चली जाएँगी। लेकिन मछलियाँ क्या होता है कि समुद्र के अंदर जब मछलियाँ जाती हैं, लेकिन जहाँ उनका बर्थ प्लेस होता है वो स्पॉन करने के लिए, अंडे देने के लिए वापस उसी जगह पर आती है। तो यहाँ पर river ranching programme में होता क्या है, मछलियों को जैसे ही उनका जन्म होता है उनको पकड़ा जाता है, उनके फर्स्ट स्टेज में स्टार्टिंग के कुछ समय के लिए उनको कैद में रखा जाता है। जब वो थोड़े से साइज में बड़े हो जाते हैं उनको नदी में छोड़ दिया जाता है। नदी में छोड़ने के बाद वो अपना, अ, लाइफ जो है वहाँ कंटिन्यू करते हैं। जब वो एडल्ट्स बन जाते हैं, वयस्क हो जाते हैं, उसके बाद वो वापस आते हैं उसी जगह पर जहाँ उनका जन्म हुआ था, किस लिए? अंडे देने के लिए। तो जब वो अंडे देने के लिए वापस अपनी जगह पे आते हैं उनको दोबारा पकड़ लिया जाता है। यानी कि फिश जो है वो ग्रो, वो अपना लाइफ जो है वो अपने आप, अ, जो है वो सस्टेन कर रही है। अब हमको उनके लिए कोई प्रॉपर स्पेशल अरेंजमेंट्स करने की जरूरत नहीं थी। आपने मछली को पकड़ा, ज-, अ, थोड़ी देर कैप्टिविटी में रखा, उसके बाद उसको छोड़ दिया। जब वो अंडे देने के लिए वापस आई आपने उसको दोबारा से पकड़ लिया। इसी वजह से इस तस्वीर में अगर आप देखेंगे, यहाँ पर ये देखिए ध्यान से अगर आप देखेंगे तो ये छोटे-छोटे मछलियाँ जो हैं वो आपको दिख रही हैं। तो पहले इनको इनिशियल स्टेज में कैप्टिविटी में रखा गया, अब इनको छोड़ा जा रहा है, अब इनको नदी में वापस भेजा जा रहा है ताकि ये अपनी नॉर्मल लाइफ जो है वो कंटिन्यू करे। जब ये बड़ी हो जाएँगी, जब ये एडल्ट हो जाएँगी, वयस्क हो जाएँगी, तब ये वापस आएँगी इसी जगह पे अंडे देने के लिए, तब इनको दोबारा से कैप्चर कर लिया जाएगा और बाद में फिर इसको जो है वो जिस तरीके से अ-, अन्य मछलियों को बेचा जा सकता है, इनको जो है वो इस तरीके से इनका लाभ जो है उठाया जाएगा। River ranching programme was introduced as a special activity under Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. Prime minister की मत्स्य संपदा, इस योजना के अंतर्गत ये river ranching programme जो है वो नेशन वाइड शुरू किया गया है। Uttar Pradesh की इसके, इसकी शुरुआत हुई है। The scheme to augment and enhance fish production and productivity by expanding, intensifying, diversifying and utilising land and water productivity.
तो मछली पालन से, फिशिंग से जुड़े हुए लोग जो हैं उनके लिए एक विशेष योजना माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा शुरू करी गई थी, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। यहां पर मछली पालन को बढ़ावा देना, प्रोडक्शन को, उत्पादकता को बढ़ावा देना, ज्यादा से ज्यादा विविधीकरण हो, डाइवर्सिफिकेशन हो और बेहतर तरीके से लैंड और वाटर का यूटिलाइजेशन हो, ये जो है इस योजना का एम रहने वाला है। क्या है ये प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जिसके अंतर्गत ये nationwide river ranching programme जो है वो चलाया जा रहा है? It is designed to address the critical gaps in fish production. मछली उत्पादन आप जानते हैं फिश प्रोडक्शन में काफी सारे लोग इन्वॉल्व हैं और ऐसा नहीं है कि सब कुछ वहां पे स्मूथ चल रहा है, कुछ कहीं ना कहीं छोटी मोटी प्रॉब्लम्स जो है वो आती हैं। तो इस योजना का मूल रूप से उद्देश्य ये है कि उन प्रॉब्लम गैप्स को आइडेंटिफाई करना, कहां पर समस्या आ रही है, उन गैप्स को जो है वो फिल करना। जैसे कि क्वालिटी टेक्नोलॉजी, फिशिंग के लिए अगर टेक्नोलॉजी की जरूरत है तो वो बेहतर क्वालिटी वाली हो। Post harvest infrastructure and management, एक बार जब मछलियों को कैप्चर कर लिया गया उसके बाद में कैसे उनका मैनेजमेंट करना है, modernisation and strengthening of value chain, traceability and establishment of robust fisheries management framework and fisheries welfare. तो पूरा का पूरा प्रोसेस इन्वॉल्व है मछली पकड़ने से लेकर के किस तरीके से उसको टेक्नोलॉजी, बेहतर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए पकड़ा जाए, उसको रखा जाए, उसको सप्लाई चेन में लेकर के आया जाए, जहां से उसको एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाए, जब तक उसकी प्रॉपर मार्केट में उसको वो सेल नहीं हो जाती तब तक के पूरे के पूरे समय में पकड़ने से लेकर के सेल करने तक का जो बीच का टाइम है वहां पर बेहतर क्वालिटी से उसको जो है वो रखा जा सके। ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो इस योजना के अंतर्गत कवर हो रही है। अल्टीमेट एम ये है कि बेहतर से बेहतर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए, अच्छी से अच्छी प्रैक्टिसेस को यूज करते हुए पूरे के पूरे प्रोसेस को जो है वो ज्यादा प्रॉफिटेबल बनाया जा सके। तो बीस हजार करोड़ रुपए जो है वो एयरमार्क किए गए थे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंतर्गत। इसका उद्देश्य था critical gaps in fisheries value chain, पूरे के पूरे वैल्यू चेन में फिशरीज के अंदर जो भी गैप है उनको फिल करना। The government launch this PMMSY for sustainable inclusive development of marine and inland fisheries. समुद्र की हो या फिर नदियों से जो मछलियां पकड़ी जाती हैं, पूरे के पूरे प्रोसेस को जो है वो सस्टेनेबल बनाने के लिए कार्य जो है वो किया जाएगा। 11,000 crore for activities in marine, inland fisheries and aquaculture, 9,000 crore for fishing harbours, cold chains and market etcetera, cage culture, seaweed farming, ornamental fisheries, new fishing vessel, traceability, laboratory network etcetera. हर चीज जिसकी जरूरत है यहां पर, जैसे कि फिशिंग के लिए नए वाहनों की वेसल्स की जरूरत है, लेबोरेटरी नेटवर्क ताकि क्वालिटी जो है वो बनी रह सके, ट्रेसेबिलिटी कहां पर मछलियां मिल सकती हैं, इन सभी चीजों का ध्यान जो है वो इसमें रखा गया है।
Provisions of ban period support to fishermen during the period when fishing is not permitted. Personal and boat insurance, इसके अंतर्गत सिर्फ फिशिंग ही नहीं, इस चीज का भी ध्यान रखा गया है कि अलग-अलग समय पर वाटर बॉडीज में जो है वो बैन, फिशिंग बैन पीरियड लगाया जाता है, क्योंकि अगर निरंतर फिशिंग होती रहेगी तो ये फिशेस जो हैं वो अपने आप को रिवाइव नहीं कर पाएंगे। अब ऐसा तो है नहीं कि अनलिमिटेड फिशेस हैं, जितना मन किया उतनी मछलियां पकड़ ली, कुछ समय चाहिए इनको दोबारा से ग्रो करने के लिए, तो वो समय देने के लिए बैन पीरियड जो है वो रखा जाता है कि इस पर्टिकुलर समय में इस नदी से या इस तालाब से मछली जो है वो नहीं पकड़ी जाएगी। अब क्योंकि बैन पीरियड है, वहां पर मछली पकड़ना अलाउड नहीं है, तो उस समय मछुआरा जो है वो क्या करेगा? अब मछुआरा ऐसा तो कर नहीं सकता ना अपने परिवार को कि भैया ये पूरे के पूरे 15 दिन, 20 दिन, एक महीना हम खाना नहीं खाएंगे क्योंकि मछलियों का बैन पीरियड चल रहा है या उस वाटर बॉडी का बैन पीरियड चल रहा है। तो ये स्कीम जो है ये बैन पीरियड के दौरान मछुआरों को सपोर्ट देने की बात करती है। इसके अलावा उनकी व्यक्तिगत और उनकी नाव की इंश्योरेंस, बहुत बार ऐसा होता है मछली पकड़ने जाते हैं तो कई बार नाव जो है वो दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है या कई बार मछुआरे जो है वो किसी दुर्घटना का शिकार हो जाते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में चाहे बोट हो चाहे व्यक्तिगत हो, उनको इंश्योरेंस कवर भी जो है इस योजना के अंतर्गत दिया जाएगा। Will lead to additional fish production of 70 lakh tons over 5 years. इस तरीके के लाभ, इस तरीके के बेनिफिट्स जब मछुआरों को मिलेंगे तो आने वाले 5 साल में 70 लाख टन मछली प्रोडक्शन जो है वो ज्यादा होगा और साथ ही साथ employment to over 55 lakh person, 55 lakh लोगों को इसमें रोजगार जो है वो मिल सकता है और एक्सपोर्ट जो है वो हमारा दोगुना होने की संभावना है। 1 लाख करोड़ रुपए का एक्सपोर्ट जो है वो मछलियों में हमारा होगा। तो ये जो है वो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का जो है उद्देश्य है। इसी योजना के अंतर्गत ये river ranching programme जो है वो शुरू किया गया है। Under the river ranching program, fisheries in the rivers will reduce the cost of fish farming and increase the income of the farmers. अब जो लोग मछलियों का पालन करते हैं, पहले उनको अपने पास पूरी फैसिलिटी बनानी पड़ती थी जहां वो मछलियों को रख सके, लेकिन क्योंकि अब river ranching programme में मछलियां जो है वो नदी में ही उनका पालन हो रहा है, तो उससे कॉस्ट जो है वो कम हो रही है। मछली पालन के लिए अब आपको स्पेशल ना ही उनके खाने का प्रबंध करना है, ना उनके रहने का प्रबंध करना है, क्योंकि अपना लाइफ वो खुद सस्टेन कर रही है। हमको बस ये ध्यान रखना है जब वो स्पैनिंग के लिए, अंडे देने के लिए वापस आए, हमने उनको पकड़ लेना है। तो इससे क्या होगा कि कॉस्ट कम लगेगी और फार्मर्स की अल्टीमेटली इनकम जो है वो बढ़ेगी। Under the scheme 3 lakh fingerlings were reared in Brijghat, Garhmukteshwar, Tigri, Meerut and Bijnor in Uttar Pradesh. इस योजना के अंतर्गत मछलियों, करीब 3 लाख छोटी मछलियों को जो है वो पाला गया। कहां पर? बृजघाट, गढ़मुक्तेश्वर, टिगरी, मेरठ और बिजनौर में, Uttar Pradesh के अंदर। A total of 1 lakh fish babies were reared in Chandighat, Ganga River, Haridwar in Uttarakhand. Uttarakhand में हरिद्वार, गंगा रिवर, चंडी घाट में यहां पर जो है 1 लाख छोटी मछली मछली के बच्चों को जो है वो पाला गया है। त्रिपुरा में total of one lakh eight, one point eighty five lakh fishes hatchlings were reared in Khowai river, Teliamura, Gomti river, Udaipur, Dhalai river, Kamalpur, Deo river and Dashami Ghat. तो त्रिपुरा के अंदर करीब 1,85,000 मछली के बच्चों को, छोटी मछलियों को जो है वो पाला गया है।
छत्तीसगढ़ में डेढ़ लाख मछलियां जो हैं वह उनकी रेयरिंग जो है मेरौनी बैराज में की गई थी। डेढ़ lakh fish hatchlings were reared in Munduli Cuttack Odisha. तो पांच राज्य जहां पर ये river ranching programme की शुरुआत की गई है, Uttar Pradesh के अलावा छत्तीसगढ़, ओडिशा, त्रिपुरा और उत्तराखंड, यहां पर अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग नंबर्स में फिश बेबीज जो हैं उनकी रेयरिंग की गई। क्यों की गई? ताकि थोड़ा सा बड़ा होने पर उनको वापस नदी में जो है वो छोड़ दिया जाए और जब वो एडल्ट बन जाएंगे, वो अंडे देने के लिए वापस आएंगे, तब उनको कैप्चर जो है वो कर लिया जाए। तो ये है पूरा का पूरा river ranching programme, अपने आप का एक बहुत ही अनूठा इनिशिएटिव है जिससे बहुत ज्यादा हेल्प मिलेगी उन फार्मर्स को, उन लोगों को जो इस पूरे के पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व है। आई होप हमको ये आर्टिकल जो है विस्तार से समझ आया होगा। दोस्तों यूपीएससी सीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज studyiq पे अवेलेबल है। ये कोर्सेज आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं आपकी exam प्रिपरेशन में। तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करना है और अपनी प्रिपरेशन को हमारे साथ studyiq के साथ बेहतर बनाना है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।